नमस्कार, डीवी न्यूज़ की खास खबरों में एक बार फिर आपका स्वागत है। तो चलिए एक नजर डाल लेते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों पर। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में बीते दिनों एक महिला पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए थाने गई थी। इस दौरान महिला जब थाने में बैठी हुई थी तभी दारोगा के हाथ में पिस्टल से गोली चल गई, जो सीधे महिला के सिर में जा लगी। इसके बाद महिला तुरंत जमीन पर गिर गई थी। यह पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई थी। इसके बाद महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां महिला की हालत गंभीर बनी हुई है। महिला के समर्थन में अब उलेमाए हिंद संगठन ने आवाज उठाई है। उलमाए हिंद के पदाधिकारियों ने दारोगा के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। इसी के साथ उलमाए हिंद के पदाधिकारियों ने कहा है कि उन्होंने राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा है, जिसमें मांग की गई है कि आरोपी दारोगा मनोज के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और महिला के परिवार वालों को 1 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद और सरकारी नौकरी मुहैया कराई जाए। यूपी के देवरिया से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहां एक history sheeter home guard police की डायल 112 की गाड़ी चला रहा था। जी हां, आपको बता दें, जांच में जब इस बात का खुलासा हुआ तो पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया। एसपी ने तत्काल प्रभाव से होमगार्ड को डायल 112 की गाड़ी से हटाने का निर्देश दिया। फिलहाल सीओ को मामले की जांच सौंपी गई है। बता दें कि देवरिया पुलिस द्वारा बदमाशों की निगरानी के लिए चलाए जा रहे अभियान में एक होमगार्ड ही हिस्ट्री शीटर निकल गया। इस होमगार्ड गैंगस्टर और अपहरण सहित कई संगीन मामले दर्ज हैं। होमगार्ड का नाम है कमलेश यादव। कमलेश यादव करीब 19 साल से यूपी पुलिस में नौकरी कर रहा है, लेकिन उसकी क्राइम कुंडली के बारे में विभाग तक को भी कानों कान कोई खबर नहीं लगी। यूपी के कानपुर से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां एक प्रतिष्ठित स्कूल में डिबेट के लिए छात्राओं को हमास इजराइल के बीच छिड़े युद्ध को लेकर टॉपिक दिया गया था, लेकिन इस डिबेट के दौरान 11वीं क्लास की कुछ छात्राओं ने हमास को लेकर किए गए जिक्र का विरोध करना शुरू कर दिया। यही नहीं, हमास का नाम लेने पर आपत्ति जताने वाली वर्ग विशेष की छात्राएं प्रिंसिपल की माफी पर अड़ गईं। बता दें कि उधर बहस में हमास का जिक्र करने वाली छात्रा डरी हुई है और अब स्कूल नहीं जा रही है। दरअसल शनिवार को हडर्ड हाई स्कूल में वाद विवाद कराया गया था। टॉपिक था युद्ध समस्याओं के समाधान से कहीं अधिक समस्याएं उत्पन्न करते हैं। 2 छात्राओं को पक्ष और 2 को विपक्ष में बोलना था। इसमें कक्षा 11वीं की छात्राएं भाग ले रही थी, तो वहीं क्लास 6 से लेकर 12 तक के बच्चे भी श्रोता थे। वहीं बात करें अयोध्या की, तो अयोध्या में भव्य राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होने वाली है। यहां मंदिर में भगवान राम की सेवा के लिए पुजारियों की नियुक्ति होनी थी, जिसके लिए देश भर से 3000 वेदार्थियों और पुजारियों का इंटरव्यू लिया गया था। इनमें जो अचर्क चुने गए हैं उनका 6 माह का प्रशिक्षण शुरू हो चुका है। पुजारी के पद के लिए आवेदन करने वालों में 24 अचर्कों का चयन हुआ था, जिसमें 21 का प्रशिक्षण चल रहा है।
राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के कार्यालय प्रभारी प्रकाश गुप्ता ने कहा कि अभी प्रशिक्षण चल रहा है, यह 6 माह का प्रशिक्षण है। प्रशिक्षण के बाद जो योग्य से योग्य व्यक्ति होगा उसकी परीक्षा के बाद नियुक्ति हो जाएगी। अभी केवल प्रशिक्षण के लिए जो 21 लोग आए हैं उन्हीं का प्रशिक्षण हो रहा है। उत्तर प्रदेश में बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए की चुनौती अब बढ़ने लग गई है। सहयोगी दल अब बीजेपी पर सीटों के बंटवारे को लेकर दबाव बनाने लगे हैं। इसके अलावा सहयोगी दलों ने कुछ सीटों पर अपनी दावेदारी भी पेश करनी शुरू कर दी है। बीजेपी के सहयोगी दल सुभासपा, अपना दल और निषाद पार्टी ने मिलकर एक साथ अपनी सीटों की डिमांड रख दी है। वहीं बताते चले कि आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी पर सहयोगी दल सीटों के बंटवारे और अपनी मांग का दबाव बना रहे हैं। सूत्रों का दावा है कि बीजेपी के साथ बीते दिनों गठबंधन करने वाली सुभासपा ने 3 सीटों की डिमांड आगामी चुनाव के लिए कर दी है। वहीं सुभासपा के ओर से चंदौल, गाजीपुर और घोसी सीट पर दावेदारी की गई है। वहीं इतना ही नहीं, अपना दल एस ने भी 5 सीटों की डिमांड बीजेपी नेतृत्व के सामने रखी है। अपना दल एस ने मिर्जापुर, प्रतापगढ़, अंबेडकर नगर, फतेहपुर और जालौन सीट पर दावेदारी की है। ये थी उत्तर प्रदेश से जुड़ी कुछ खास खबरें। ऐसी खास जानकारी के लिए बने रहिए डीवी न्यूज के साथ।